चलिए नमस्कार सभी को बूड इवनिंग हैमन्द सिवानी राहूल सोनाली जल्दी साय जैए सभी लोग अब है बोईस वह रहे क्लियर है क्या जल्दी साय जैए सभी लोग चलिए मुकेज सभी को मेरा नमस्कार अब पढ़ना स्टाट करते हैं हम लोग आज की हरी नाली जी है डिजीज के बारे हम लोग पढ़ेंगे हम लोग पढ़े लोग लोग आपने से फिलाए हम लोग वाग नेख माना और रोग के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं माना और रोग चलिए प्रसान सर्मा गुड़ीवनिंग आजाई जल्द जल्दी माना और रोग की अधि हम बात करते हैं दोस्तों यहां से एक कोशन आता है अपका हर एक्जाम में होगी अच्छा टॉपिक है यह और मेंस में 15 नंबर का कोश्चन बनता है human disease या पिस संक्रामक रोग को समझाईए और आसंक्रामक रोग को समझाईए 15 नंबर का कोश्चन बनता है लेकिन 2020 से 15 मांस का जो कोश्चन आता है वो अब नहीं आएगा अब वो 11 नमबर का question आएगा MPPSC में दो प्रकासे से डिवाइट करेंगे हम लोग infectious disease infectious का मतलब होता है संक्रामक रोग संक्रामक रोग और एक होता है आसंक्रामक रोग non-infectious disease आसंक्रामक रोग कहते हैं आसी बीमारिया जो एक दूसरे से फैलती है ना transmitted by one person from another person एक व्यक्ति से दूसरे परसंद पर यह दी जाती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं संक्रामक रोग कहते हैं क्या कहते हैं संक्रामक रोग कहते हैं तो लिख लिए इसमें ऐसे रोग जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में पहुंचते हैं ट्रामक रोग कहते हैं ट्रामक रोग कहते हैं ट्रामक रोग कहते हैं transmitted from one person to other person तो इसे इस पकार की जो बीमारी होती है इसे हम लोग क्या कहते हैं infectious disease कहते हैं ऐसे रोग जो एक वक्ती से दूसरे वक्ती में फैलते हैं और आसंक्रा मग रोग ऐसे रोग जो एक दूसरे से नहीं फैलते हैं एक दूसरे पर नहीं फैलते हैं आसंक्रा मग रोग कहलाते हैं do not get transmitted from one person to other person हो गया तो ऐसी बीमारी जो एक दूसरे से फैलती है वो कहलाते हैं संक्रमक डिजीज एक और अंतर लिखते हैं दूसरा आपको या रखना है ये रोग प्रोटो जोवा पर जीवी भी कहते हैं लोग प्रोटो जोवा जीवानू बैक्टिरिया बाइरस बाँ कवक से फैलते हैं कवक को बोलते हैं फंजाई प्रोटो जोवा बैक्टिरिया वाइरस और फंजाई इनसे फैलते हैं इनसे फैलते हैं जैसे उधारान लिख लें प्रोटो जोवा से फैलने वाली बीमारी आपको पता मलेरिया मलेरिया प्रोटो जोवा से फैलने वाली बीमारी हैं बैक्टिरिया का एक्जाम्बल देखे लो टाइफाइड टाइफाइड ये जीवानू के दोरा फैलने वाली बीमारी है इसके इलावा तीसरा एक्जाम्पल हो जाएगा वायरस से तो आपको पता है कोरोना ये क्या है वायरस से फैलने वाली बीमारी है कोविट नाइटिन कवक से फैलने वाली बीमारी अस्थामा अस्थामा कवक के दोरा फैलने वाली क्या है बीमारी है तो ये एक्जाम्पल हो जाएगे अब इस रोग की अधि हम बात करते हैं तो ये रोग प्रोटीन प्रोटीन की कमी प्रोटीन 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 की कमी से वा हार्मोन खनी की कमी या अधिक्ता से फैलते हैं हार्मोन देखाओगा आपने कई बार कम हो जाता है कई बार ज्यादा हो जाते हैं तो भी इस से क्या होता है बीमारी फ़र्दी तो यह आपको याद अखना है उधारन लिख लेजिए इसके सबसे पहले प्रोटीन लिखा हुआ है प्रोटीन की कमी से होने वाले रोग है कौसी और कर कौसी और कर या कौसी और कर भी लिखा रहता है यह आपको पता है प्रोटीन की कमी से होता है बिटामिन की बात करते हैं तो इसकर भी रोग आपने सुना होगा इसकर भी इसकर भी रोग यह बिटामिन सी की कमी से होता है इसके अलावा हार्मोन तो अपने डाइबिटीस सुना होगा मदू में रोग पढ़ा था हमने मदू में हैं रोग यह हार्मोन की कमी से होता है खनीज की अधिक्ता से यह कमी से तो आपने सुना होगा घेंगा रोग यह आयोडिन की कमी से होता है इसके लेटरन सिस्टम जो हमारा कंकाल तंत्र है वो अपलोड हो गया था आप वो क्लास देख लीजिएगा आप लेकराज गुड इबनिंग आजाई जल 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 दी सभी लोग तो यह फॉर्मेट आपको समझ में आया होगा हो गया अब हम लोग देख लेते हैं प्रोटो जोगा से होने वाली बीमारी पहले है प्रोटो जोगा से होने वाली बीमारी हो गया चलिए बढ़ते हैं आगे अब लिखे जिए प्रोटो जोगा से होने वाली बीमारी प्रोटो जोगा से होने वाली बीमारी एक फॉर्मेट हम लोग बना लेते हैं कि कैसे कैसे हम लोग स्टेटी करेंगे अप्लोट किया है है मंत पर जहां उसी डेट को देखिएगा प्रोटो जोगा से होने वाली बीमारी के अदि हम बत करते हैं तो यहां पर लिखेंगे बीमारी का नाम बीमारी का नाम यहां पर लिखना प्रभावी तंग कौन सा है अफेक्टिट और्गन प्रभावी तंग अफेक्टिट और्गन और यहां पर लिखेंगे हम लोग बिसेज कुछ रिमार्क्स में लिख लेंगे चलिए हो गया चलिए तो आप देख लेते हैं कौन कौन सी बीमारी होती है प्रोटो जोगों प्रोटो जोगों से होने वाली बीमारी कई बार कोशन यह जाता है इन में से कौन सी बीमारी बैक्टिरिया से होती है कौन सी प्रोटो जोगों से होती है कौन सी बाइरस से होती है और कौन सी कवक से होती है इस टाइब के कोशन बनते हैं तो सबसे पहले लिख लीजिए मलेरिया मलेरिया प्रभावी तंकियदी हम बात करते हैं दोस्तों तो इसमें होता है आर बीसी या इस्प्लीन इस्प्लीन मैंने आपको बताया था इस्प्लीन को प्लीहा भी कहते हैं प्लीहा आर बीसी लाल रखते कणिकाए कई बार आप मलेरिया जाते हैं तो आर बीसी चेक करते हैं आर बीसी या अफेक्टिट ओर्गन होता है इस्प्लीन प्लीहा पढ़ाता हमने डाइजिस्टिव सिस्टम में तो affected organ ये रहेगा बिसेस में लिख लेना मदेरिया आपको पता है अनोफलेस मच्छर के काटने से होता है अनोफलेस female अनोफलेस इसमें भी female यह काटती है तो इसे यह रखेगा female अनोफलेस मादा अनोफलेस मौस्केटो इसके अलाबा protojoa parasite छोड़ देते हैं यह अन्दर parasite का यह मतलब होता है protojoa को जो दूसरे के उपर depend रहता है खाने में तो हमारे अन्दर यह क्या करता है मच्छर काटता है तो एक अन्दर plasmodium जह वो छोड़ देता है और फिर वो क्या करता है हमारी RBC का जो है बक्छर करते रहता है तो एनोफलेस mosquito के काटने से होता है इसके अलाबा एक और आपको यह दखना है वो यह है कि protojoa का नाम क्या है अलागि नाम कम पूछा आता है लेकिन malaria का पूछा गया है protojoa का नाम क्या है तो उसका नाम है plasmodium bivax पूरे यहार नहीं रखना है कुछ खास-खास आपको यहार रखना है plasmodium bivax तो यह हो जाएगा protojoa का नाम mosquito का नाम कुछ आता है तो मादा है नोफलिस मच्छ हाँ प्रसांद very good plasmodium bivax यह क्या हो जाएगा यह protojoa का नाम है हो गया इसके बाद दूसरा लिखिएगा malaria की बाद फिर जाएगा pyria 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 की अधि हम बत करते हैं तो आपको पता है इसका affected organ रहता है gums gums masura जिससे हम लोग कहते है masura क्या हो जाएगा प्रभाभी तंग हो जाएगा gum यह वाला gum और pyria की अधि हम बात करते हैं दोस्तों तो यह qlex mosquito के काटने से होता है qlex mosquito तो इसका भी मच्छर है qlex mosquito इससे यहां तखिएगा इन में भी अलग अलग प्रजाती होती है और इसका proto joa का नाम है gingivitis हाला कि पूछा नहीं रही है कि याद रखें आप gingivitis class में यह आप लोग कुछते से लिए हम पढ़के आए gingivitis यह क्या हो जाएगा इसके proto joa का नाम है फिर जाएगा file area file area malaria pyria फिर file area प्रभावी थांग क्या होगा इसमें legs होती है tongue legs होगी affected organ में हो गया तो यह याद रखना है आपको gingivitis केवल एक सब याद रखें पूरा याद रखना की दिरुवद तो नहीं है आपको यहाँ केवल प्राद्लमोडियम देदेता है यह जिंजी बाइटिस देदेगा तो यह चीज़ें आपको गया है याद रखनी इसके अलाबा विश्चेश पर लिख लेना इस बीमारी को हाथी पाउ भी कहा जाता है elephantesis हाथी पाउ बीमारी भी कहा जाता है हाथी पाउ तो यह किसे कहते हैं यह कहा जाता है file area को file area बीमारी को इसके अलाबा इसमें मेच्छर काटता है और उसे qlex कहते हैं qlex mosquito इसी प्रजाती का रहता है यह भी कई बार इसा रहता दूसरे symptoms में होते हैं qlex mosquito file area जल्दी से लेख लेजिए और इसका proto-जोगा का नाम है ben crofty इसके proto-जोगा का नाम है ben crofty इतना याद रखना है बस आपको ben crofty तो यह किसका है file area फटा फट लिखते चलिए हो गया sorry late हो गया कोई बात नहीं late हो गया अंकित लेकिन अब दिखाऊंगा तो मतले उसमें लिख नहीं पाऊगे ना नहीं तो फिर इन लोग का लॉस होगा अब बहुत सारा एक पूरा पेज भरा हुआ है यह आप बाद में नोट कर लेना हो गया हमने कुछ नहीं फॉर्मेट बनाया है पहले और वो हमने लिखा था केवल यदि हम बात करते हैं दुस्तों तो केवल आने फॉर्मेट लिखा संक्रमग बीमारी और संक्रमग बीमारी इसलिए कोसेश करिए कि सही टाइन पर आगाए उसके बाद से यही लिख रहे हैं लोग प्रोटो जवा से होने वाली बीमारी तो आप यहां से लेखना स्टार्ट कर दीजिए एक पेज छोड़ दीजिए पूरा एक फोर साइज वा तो यह है एलिफेंटेसिस बीमारी इसके अलावा और भी बीमारी हम लोग देखते हैं बीमारी का नाम हो जाएगा फिर डाइरिया डाइरिया प्रभावी तंकी है दी हम बात करते हैं दोस्तों तो हो जाएगा इंटेस्टाइम इंटेस्टाइम आथ मैंने आपको पहले ही बिताया था आथ में भी पूछेगा छोटी आथ के बड़ी आथ तो बड़ी आथ लगाना है कूलन भाग है ना हमने पढ़ा था डाइजिश्टी सिस्टम में जहां पानी का रे d邊 करते हैं तो पानी हमारे मलके साथ गया है मिंस हो जाए तो पार जाते हैं डाइरिया तो ये आपको याद रखना है Histolytica Histolytica ये question पूछा था एक सब्द आपको याद रखना है Histolytica ये क्या है इसके बेक्टिरिया का नाम मिल जाएगा इसमें, सुरी, प्रोटो जोगा का नाम Histolytica एक-एक सब्द याद रखना है आपको यह हो जाएगा डाइरिया डाइरिया जिसे हम लोग लूज मोसन भी कहते हैं डाइरिया को ना अब आप जानते हैं इसके लाबा इंसॉम्निया इंसॉम्निया इसमें अफेक्टिट और्गन होता है मस्सिस के हमारा मस्तिस्क ब्रेन इंसॉम्निया या रखेगा इसे निद्रा रोग भी कहते हैं न इसमें नीद नहीं आती है निद्रा रोग इसमें नीद्र की क्या है कमी हो जाती है आ निद्रा या निद्रा रोग आ निद्रा लिखने ना आप हो गया और ये सीसी मक्खी काटने से होता है सीसी मक्खी टी सैलेंट है या ऐसा लिखते हैं सीसी मक्खी सीसी फ्लाई इसके काटने से होता है सीसी मक्खी की बात करते हैं तो ये काला हारी मरुस्तल में काफी बिलती है आफरीका में इंसोम्निया जल्दी से रिखने सीसी मक्खी के काटने से होता है अफेक्टिट औरगन क्या हो जाएगा ब्रेन हो जाएगा ब्रेन और यदि आप से पूछ रहा है प्रोटो जोगा का नाम क्या है ट्रिप्नो सोमना ट्रिप्नो सोमना ये इसके क्या है प्रोटो जोगा का नाम हो जाएगा इन सोमनिया समय लाश में या या लगा है हर बीमारी में क्या है रिया रिया लगा है तो आपको दिखाई दे रहा है किसी में रिया लगा हुआ है देखो यहां पर लगा डायरिया में रिया लगा है इंसॉम्निया में निया लगा है फाइलेरिया में रिया लगा है CVI किस के पीछे लगी है तो RIA के पीछे लगी है हर जगे क्या है RIA RIA आ रहा है बाकी तो मिटा दिया Malaria, Philaria Pireia और Insomnia चलिए तो यह हो जाएगा आपका Proto जुआ से होने वाली बीमारी है अब next अम लोग देखते हैं एक एक लाइन छोड़ते चलना ताकि कुछ नए मिले तो आप यहाँ पूट कर सकते हैं अब इसके बाद हम लोग देखते हैं बाइरस से होने वाली बीमारी बीसाणू जनित रोग डिजीज वाइरस वही चीजे बना लेते हैं यहाँ बीमारी का नाम एक तरफ बीमारी का नाम इसके बाद फिर प्रभावी तंग अफेक्टेट और्गन अफेक्टेट और्गन अफे लिखेगा बिसेश डिजीज अफेक्टेट और्गन और्फे रिमार्ट बीमारी का नाम हो जाएगा तो आपको पता है पोरोना ये बिसाणू जनित जो है वो रोग है अफेक्टेट और्गन आपको पता है हॉल बोडी संपून शरीर ही आएता है ज्यादा तर संपून शरीर में फीवर आजाता है ठीक्रम संपून बोडी दिखेगा सिम्टम्स नहीं लिखा रहा हूँ है ना सिम्टम्स नहीं पूछे आते हैं और विशेश वायरस का नाम हो जाएगा COVID-19 COVID-19 भी कहते हैं हम लोग कोरोना को और यह कहां से फैलना इस्टार्ट हुआ था तो चीन के बुहान जो है वो सहर से चीन के बुहान सिटी से फैलना स्टार्ट हुआ था यह तो यह लिख ले ना चीन के बुहान सहर से स्टार्ट हुआ था यह दूसरा हो जाएगा डेंगू डेंगू और आपको पता है डेंगू की अदि हम बात करते हैं तो इसमें अफेक्टेट और्गन अजाएगा हॉल बोडी संपूर्ण शरीर डबलू भी लिखूंगा इसका मनलब यही रहेगा हॉल बोडी यह इसी में कमी हो जाती ही प्लेट लेट्स की प्लेट लेट्स पढ़ाता हमने ब्लड में और इकिस मच्छर के काटने से होता है कई बार पूछा हैं इसमें भी है फीमेल यह मच्छर की प्रजाती होती है एडिस इजिप्ती काफी बिमारी होती है से फीमेल एडिस इजिप्ती एक सब्द दिखाए दे रहा है यहां पर इजिप्त इन दिखाए दे रहा है इजिप्त इसका मतलब होता है मिस्र कौन सा देश है मेश्र देश तो यहीं से फैली थी यह बीमारी इस कारणा उसी यह मच्छर सबसे पहले यहीं दिखाई दिया था तो उसी की नाम पर रख दिया गया इसका नाम एडिस जिप्ती हो गया तो यह है डेंगू मच्छर डेंगू बीमारी फोल बॉड़ी इसमें अफेक्टेट और्गन रहेगा सबसे यहादा लिखना है ना फ्लेट फ्लेट्स की कमी हो जाती है मच्छर कौन सा है एडिस इजिप्ती यह आपको बिसेश में याद रखना है हो गया मौस्किटो कई बार पूछा गया है इसके बाद फिर है चिकन गुनिया चिकन गुनिया के दिए हम बात करते हैं अफेक्टेट और्गन क्या जाएगा हॉल बड़ी संपूर्ण शरीर और यह भी होता है एडिस इजिप्ती मच्छर काटने से यह मौस्किटो भी कह सेमी है एडिस इजिप्ती मच्छर के काटने से होता है यह भी एडिस इजिप्ती से तीन विमारिया होती है जीका वायरस और चिकन गुनिया और एक होता है डेंगू यह आपको यार रख रहा है एक और होता है जीका वायरस जीका विमारी आपने सुनाओगा प्रवावे तंग संपूर्ण सरीर अलवर्डी विसेश में क्या लिख रहे है तो विसेश में हम लोग लिख रहे है इसका जो अच्छा है वो भी क्या है एडिस इजिप्ती तो यह है जीका वायरस एडिस इजिप्ती इसके रावा आपको यार रखना है स्वाइन फ्लू स्वाइन फ्लू बीमारी स्वाइन फ्लू पता है बहुत फहमास है और इसका नाम है है एच वन एन बन यह बाइरस का नाम इदा निख लेंगे आगे यहां अफेक्टेड औरकन क्या जाएगा हॉल बाडी सम्पूर्ण सरीर सम्पूर्ण सरीर स्वाइन फ्लू बाइरस का नाम है है एच वन एन बन कई बार पुछा है एक्जाम में इए स्वाइन फ्लू सुवर्ण से फैलता है आपको पता है इसलिए स्वाइन बुलते हैं किसे सुवर्ण इसलिए को एक है वर्ड फ्लू एक है वर्ड फ्लू संपूर्ण सरीर बाइरस का नाम हो जाएगा यह हो जाएगा वर्ड फ्लू और स्वाइन फ्लू इसके इलाबा Hepatitis Hepatitis बीमारी affected organ हो जाएगा Libre most important है Hepatitis affected organ हो जाएगा Libre यकरत भी हम लोग इससे कहते हैं यकरत और फिर यह आद अखना है इसे joint disc के नाम से भी जाना जाता है joint disc हम लोग पीलिया रोग भी कहते हैं joint disc तो इसे joint disc भी कहा जाता है और vicious फे लिखिएगा यह तीन प्रकार के होते हैं 30 वाइरस होते हैं इसके Hepatitis A virus Hepatitis B virus Hepatitis C virus 3 परकार के virus होते हैं तो यह सबसे खतरनाक पुसता है कौन सा होता है सबसे खतरनाक होता है C वाला इसका treatment नहीं होता है इसके बाद फिर क्या है सीधा आदमी निपड़ जाता है और फिर फर्स्ट क्लास से फिर पढ़ना पढ़ता है उसे, तो यह रखेगा, सबसे खतरनाक कुंसा है तो C वाला है, लास्ट जया वो श्टेज है यह, रोक की भी और आदमी की भी, सबसे खतरनाक कि यह वाला है, लीवर, हैपेटाइटिस, जो एंडिस या पी लिया भी हम लोग कहते हैं न, तो यकरत जो है वो इसमें अफेक्टेट और गन रहता है, हो गया है तना, और मैंने कल प्रक्टिस क्लास में बताया था आपको, हैपेटाइटिस डे कब सेलिबरेट किया जाता है, 28 जोलाई को, हैपेटाइटिस डे, स्टेलिव्रेट किया जाता है अब आपको होमब्र करके लाना है कल जितने भी बीमारिओं से संबन्दित देज हैं वह लिखे लाना है आपको पंद्रा क catalog लिखना है होमब्र के लिख ले ना बीमारिओं से संबन्दित दिवस तो आपको डूंड के लाना है तो एक तरह दिवस लिख लीजिए आप लोग भी बताते लें क्या क्या कोशन आते हैं जैसे डेंगू डे पूछा गया था डेंगू डे कब सेलिबरेट किया जाता है मलेविय दिवस भी मनाया जाता है लिख लीजिया आपको घर से करके लाना है लिख लेंगे मलेरिया हैपटैटिस समझ में आ रहा है कैसे होमवर्ग करना है इतने भी मैडिकल टर्म्स वाले डे हैं वो सारे लिखना है आपको ब्लड डोनेशन डे एक कोशन डे से आता है तो आप इस तरीकी से पढ़ सकते हैं बहुत अच्छे से लिखके send करिएगा मुझे जो सबसे अच्छे लिखेगा उसका status में डालेंगे blood donation इसके अलावा malaria दिपस हो जाता है nurse day भी होता है nurse day doctor's day doctor's day doctor's day ads day ads day celebrate किया जाता है leprosy day आप भी बताते चलेंगे question यदि आपने देखा हो leprosy day आपको सर्च करके लाना है जल्दी से बताईए और कुन कुन सा दिवस होगा थैले सीमिया दिवस थैले सीमिया दिवस हाँ कैंसर दिवस होता है very good cancer दिवस c है इसके लावा kidney day भी होता है kidney day kidney दिवस फिर दिवस भी होता है फिर दिवस भी होता है फिर दिवस valentine day वाला नहीं है यह अलग से होगा ना नहीं तो valentine day लगा दी और बता है diabetes day होता है very good diabetes day मदू में रोग और बता है glycuma day भी होता है ठीक है वैसे पूछा नहीं है लिकलो glycuma दिवस और बता है heart day हो जाएगा है diabetes day world health day होता है very good health day पंदरा लिखके लाना है अब को दसक हो गया होंगे फिर भी corona day नहीं होता है भी अस्तमा दिवस हो गई अस्तमा day अस्तमा दिवस हो गई चली ये इतने बहुत है डेंगू मलेडिया कई बार पूछा गया है अनीमिया रोग होता है अनीमिया डेवी होता है अब अजाते हैं हमारे topic पर ये पढ़ रहे थे हम लोग चलीए यहां पर हम लोग लिख रहे थे virus का बीमारी का नाम यहां लिख रहे थे affected organ और यहां बिसेश अब और भी बीमारी के दिए हम बत करते हैं तो chicken pox chicken pox chicken pox के दिए हम बत करते हैं दोस्तों तो यह दो प्रकार का होता है आपने सोना होगा एक होता है small chicken pox छोटी माता भी बोलते हैं और एक होती ही बड़ी माता एक होती है बड़ी माता chicken pox इसको बोलते है small chicken pox और इसको बोलते है chicken pox हिंदी में लिख लेना छोटी माता इसको बोलते हैं बड़ी माता दानी पड़े जाते हैं शरीर में आपने देखा होगा तो affected organ हो जाएगा whole body संपून सरीर पहले हलका सा फिवर आता है उसके फिर पूरे सरीर में ये चल जाता है खास और से इसका virus का नाम है इसका नाम है bere यह है बाहला से उट पहलव का नाम और आसा वायरस है यह जो अपने प्रतिख हुद के प्रति क्या करता है anti-body create कर लेता है एक बार यदि आपको ये life में हो जाता है दो बारा नहीं होता है 99% केस में ये होता है कि एक ही बार होता है life में ये बीमारी इसके बाद ये जो वायरस है अपने प्रती anti-body create कर लेता है दो बारा ये सरीर में फिर नहीं होता है लेकिन कुछ exception होंगे ये है बड़ी माता और छोटी माता इसके लावा और क्या होता है एड्स होता है एक वाइड इम्यूनो डिफिसियंसी सिंड्रोम बच्छपन से पढ़ रहा है एड्स WBC बीक हो जाती है संपून सरीर में होता है लेकिन मैंन क्या है इसे वाइड ब्लैड कार्पसButνα Ilum कोशन के यह जाता है एलीजा टेश्ट अलीजा टेस्ट का संबंध किस्ते हैं तो आपको याद अखना है यह होता है एलिजा टेस्ट एड्स से संबंदित है इसके रावा एक और कोशन पूछा था बेस्टन ब्लोट यह टेस्ट किस से संबंदित है बेस्टन ब्लोट तो यह भी है एड्स से संबंदित बीमारी है यह और इसी का क्या है बेस्टन blot में ही चेक किया जाता है चेक अप होता है टेस्ट होता है तो यह दोनों प्रकार्ट के टेस्ट हैं एट्स में किया जाते हैं western blot और eliza इतना याद रखिएगा फटाबट लिखते चले इसके अलाबा नीपा वाइरस फैला था नीपा वाइरस और इसमें भी whole body रहेगा सब्पूर्ण सरीर और यह फैला था 2019 में केरल के मालापुरम जिला में केरल के मालापुरम में फैला था यह नीपा वाइरस हो गया प्रसांद क्या बोल रहे हैं एड्स केपिटल यूगांडा हो गया सबसे पहला बता रहे हैं कि आप वहाँ से फैला था पूरा लिखा करो यहां चीज़ियां हमको समझ भी नहीं आती हैं फिर इसके बाद फिर चारचे में रहे ने रहे हैं बैस्ट नाइल बाइरस बैस्ट नाइल बाइरस यह यह Tag לחता हैं आपको बैस्ट नाइल बाइरस बेश्ट नाइल बाइरस यह थी हम बात करते हैं दोस्तों अल बाड़ी इसमें कह रहेगा अफेक्टेट और गर रहेगा यह भी 2018 में केरल से फैला था ही 2018 में केरल यहां से फैला था ही बेश्ट नाइल बाइरस Basis, Nile Virus सबसे पहले ये योगांड़ में फैला था या रखेगा सबसे पहले योगांड़ में भारत में मलापुर अमेरा योगांड़ योगांड़ आपको पता है कहां पढ़ता है ये आफ्रीका में और ये जो नील नदीगे ये भी कहां बेहती है आफरीका में होती है उसी के नाम से पढ़ा है बेश्ट नील बाइरस या नाइल बाइरस इसके लावा एक आया है मंकी फिवर आया था मंकी फिवर इसमें भी संपूर्ण सरीर रहता है अफेक्टिट और्गन क्या है संपूर्ण सरीर और ये करनाटक से फैला था क्यासा नूर फॉरेश्ट क्यासा नूर जंगल कहां पढ़ते हैं ये बांदीपूर नेशनल पार्क में बांदीपूर नेशनल पार्क अक्षे कुमार ने अभी discovery में शूट किया है तो यह है क्यासा नूर forest बांधीपुर नेशनल पार्क मैंने बताया था करनाटक में बढ़ता है तो यहीं से फैलना स्टार्ट हुआ था मंकी और गिलहरी से फैल रहा था यह बाइरस तो करेंड की कोश्चा नहीं है लिखते चलिए क्यासा नूर forest तो मंकी बाइरस या मंकी फिवर इस्टार्ट हुआ था और एक स्टार्ट एक मंकी एक और बताया था मैंने आपको मंकी पॉक्स यह भी बाइरस से होने वाली बीमारी है और यह क्या है हॉल बाडी में जहे वो इफेक्ट करेगा मंकी पॉक्स की बात करें तो एसिया में 10 जून 2019 को सिंगापुर में देखा गया था यह वायरस एसिया में पहली बार था यह अदरवाइस यह भी फैला है आफरीका से मंकी पॉक्स है यह मंकी पॉक्स संपूर्ण सरीर हो जाएगा और देख लेते हैं एक था जापाइनीज इनफ्लेटिस जापानीज इनफ्लेटिस कई बार के बल यह लिखा रहता है इनफ्लेटिस मस्तिस के जवर भी बोल रहे थे हम लोग जब यह आए था 2018 में आपको पता है इनफ्लेटिस इसमें अफेक्टिट और्गन रहता है ब्रेन ब्रेन में स्वैलिंग है जाती है बुखार चड़ता है प्लस ब्रेन में स्वैलिंग आजाती है 2018 में गोरक फुर में देखा गया था फिर बिहार में भी फेल गया था आपको पता है गोरक फुर तो ये भी यार रखें कर्रेंट से जोड़ के पढ़ना है इसको जापाइनिस इन्फ्लेटिस हम लोग इसे मस्तिस के जोर भी बोल रहे थे उस समय यह चमकी बुखार है ना चमकी बुखार इसी का नाम पढ़ रहा था है चमकी बुखार तो ये आपको याद रखना है जापाइनिस इन्फ्लेटिस इसके लाबा एक और था ये भी दो जार उन्दीस में फैला था कैनाइन डिस्टेमपर बायरमस ये मैंने पहले भी पढ़ा है था आपको करयंट अफ्लेस से जोड़के और कैनाइन डिस्टेमपर की बात करते हैं तो ये एनीबल से समद्दित भीमारी है और ये हो रहे थी dog में and asiatic lions asiatic lions asiatic lions मैं आपको बताया था कहाँ पर हैं गिर नेशनल पार्क से फैली थी यह बिमारी गिर नेशनल पार्क में फैली थी बिमारी तो यह current का question है याद रखेगा कैनाइन डिश्टेंपर कुत्तों में होती है और सेर में होती है ये बीमारी कफेली थी ये 2019 में कैनाइन डिश्टेंपर हो गया इतनी जह है वो चीजें आपको याद रखना है हो गया इसके बाद फिर एक और याद रखें लस्टा डिजीज लस्टा फिवर ये भी चर्षे में रहा है बिशेश में लिखने ना 2019 में नाइजीरिया इस बीमारी से कैया मुक्त हो गया है नाइजीरिया फ्री फ्रॉम लस्टा लस्टा फिवर हमारे भारत में नहीं आया है ये लेकिन ये 2019 में नाइजीरिया फ्री फ्रॉम लस्टा फिवर इन 2019 कि ये आद अखाना है अबको कोई भी बीमारी यदी वहां उसकी सिंटम्स पाथ साल तक देखने को नहीं मिलते हैं यसे कोरोना की बात करते हैं ठीक है फ्रॉई जव जधितर जैसे पोलियो पीमारी यदी पाथ साल तक जब उसको पोई भी पोलियो मुक्त नहीं हुआ है तो ये आपको याद अखना है तो ये हो गई है बाहरस से होने वाली बीमारी अब हम लोग देख लेते हैं कबक से होने वाली बीमारी कबक जनित रोग कबक के द्वारा होने वाली बीमारी वही फॉर्मेट चलेगा है यहां बीमारी का नाम यहां पर हो जाएगा अफेक्टेट औरगन अफेक्टेट औरगन और फिर यहां हो जाएगा बिसेश और यहां हो जाएगा अफेक्टेट औरगन तो पहला लिख लेजिए अस्तमा किसे हम लोग दमा भी कहते हैं या सास की बीमारी सास की बीमारी या दमा कहते हैं हम लोग अफेक्टिट और्गन आपको पता है लेंट्स होगा फेपड़ा लंग्स या फेपड़ा अफेक्टिट और्गन होगा ये दवंग मुवी में चुलबूल पांडे की मम्मी को था अस्तमा और फिर हम लोग लिखते हैं यहां पर दूसरा बिसी इसे लिख लेना एस्परजीलस एस्परजीलस फ्यूमी गोटस फ्यूमी गेटस ये क्या है ये कवाक का नाम है एस्परजीलस फ्यूमी गेटस फ्यूमी गेटस क्या हो जाएगा इसके कवाक का नाम है ये कवा क्या फंजाई का नाम आगे भी आएगा ये नाम कहीं ना कहीं हम लोग पढ़ेंगे फिर से इसके बारे में दूसरा है और बीबारी होती एक होती एथलेट फूट एथलेट फूट एथलेट इसको गुलते है इसको बूलते है तो तो उसे हम लोग बोलते हैं फाइलेरियम, इसमें पेर जैब तिर्चे होते हैं, जैसे माली ऐसे पेर रहते हैंगे, तो इसके पेर कैसे हो जाएंगे, तिर्चे हो जाएंगे थोड़े से, इसको बोलते हैं अफेक्टेड और्गन हो जाएगा लैक्स, पेर इसमें क्या हो जात के पर ने हाँ पेर में आम लोग पैड लगाते हैं अचैनल कि फिलते है फ को पता है पैल लगाते है तो पैडनी सुजाएगा को पैडना फ्स और यह कि इस हुआद है रखना कि कि यस बिंड पैप में कि जमां भाव हो जाता है चीन कि हम गठर स्काव पको दुद दो यह बाला भागें लेकिन ओवर ओल आपको याद रखना है कि लंग्स अफेक्टेड और्गन अस्तमा में क्या होता है लंग्स होता है पैडिस्टीनिया पैडिस इसके लावा फिर एक होता है गंजापन वाल्डनेस यह कुछ है डेटी वाला भी रहता है और कुछ क्या है फंगाई भी रहते हैं फंजाई वाला यह आपको या रखना है टीनिया पैडिस हो गया बाल्डनेस के दिए हम बात करते हैं दोस्तों तो इसमें अफेक्टेड और्गन रहता है इसकिन कौनसी वाली इसकिन इसकल्फ वाली इसकल्फ मनलब क्या खूपड़ी वाली है ना इसकिन बाल्डनेस और इसके फंजाई का नाम है टीनिया देखो जब गंजा हो जाते हैं तो आप कैप लगाते हैं क्या लगाते हैं तो कैपेटिस क्या रखना है कैपेटिस कैपेटिस यह इसका क्या हो जाएगा बायरस का सॉ लगाते हैं कब लगाते हैं जब गंजा हो जाते हैं गंजा पन याद रहेगा एथरेट फूट याद रहेगा टीनिया पैडिस प्रसान सर्मा इसे हाती पाउं क्यों कहेंगे हाती पाउं हमने लिखा है ना फाइल एडिया को कहते हैं हाती पाउं अपनने किसमें लिखा था फाइल एडिया में देखो ये लिखा हुगा नैसे हाती पाउं कहते हैं तो एसलेट फूट को नहीं कहेंगे ना confused नहीं हो ना, इसलिए मैंने आपको पता है, इसमें पेर में soiling है जाती है, पेर कैसे हो जाते हैं, बड़े-बड़े हो जाते हैं, इस कारण इसको हाथी-पाउ बीमारी बोलते हैं, जबकि उसमें पेर कैसे हो रहे हैं, तिर्चे हो रहे हैं इसमें पेर कैसे हो रहा है ये देखो तर्शे होते हैं इसमें पेर ऐसे हो के ऐसे हो जाएगी तो एसे लिए फूट बोलते हैं इसको और टीनिया पैडेस और ये क्या है टीनिया केपेडेस इसका क्या हो जाएगा इसका ये नाम है फंजाई का एक होता है इस केवीज इसके भी जिसे हम लोग खाज भी कहते हैं खाज भी मारी क्या कहते हैं खाज हो गया तो यह यह आ तक हैं इसके भी चीए हम बात करते हैं और इसके फेंजाई का नाम है इकरस इसके भी तो यह तो नाम से ही पता चल जाएके लेकिन यह लिखाता है कई बाद एकरस एकरस क्या है यह इसके फंजाई का नाम है तो यह आपको या रखना है एकरस इसके वीज हो गया इसके लाबा फिर है रिंग वाम रिंग वाम रिंग वाम को हम बोलते हैं दाद अफेक्टिट और्गन क्या हो जाएगा इसकिन हो जाएगा इसकिन हो जाएगा अफेक्टिट और्गन इसकिन और ट्राइको फाइटन आपने सुना होगा तो इसके क्या है यह ट्राइको फाइटन यह इसके फंजाई का नाम हो जाएगा दाद और खाज की अधि हम बात करते हैं नहीं हुआ था इंद्रेश देख लिजिए यह है इसके बीज इसकिन अफेक्टिट अर्गन होते हैं और एक और मैंने आपको बता है रिंग मॉम दोनों में अंतर के हैं दाद और खाज मेडिशिन इनकी साथ में आती है दाद और खाज की बस फर्क क्या होता है कि आपको पू रिंग बॉम बोलते हैं उसे तो यह हो जाएगा लिख लिजिए आराम से और यह है रिंग बॉम इसकिन इसमें अफेक्टिट अर्गन होगा ट्राइको फाइटन ट्राइको फाइटन क्या है इसका तो यह है दोस्तों फंजाई का नाम चली इतने जो है वो छीज़ी आपको याद अख रही है एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ सबसे पहले देखा था इंफैक्टियु डिजीज और उसके बाद हमने देखा नॉन इंफैक्टियु डिजी ये पढ़ दिया था आमने ऐसे रोग जो एक वैक्ती से दूसरे वैक्ती में फेलते हैं उन्ने हम लोग क्या कहते हैं संक्रामा फोलते हैं इसके लावा 規से संक्रमगोग कोशन भी जाते हैं कि अब एक ढांगरोग को समझाना बैले पूछाना है और कि आप डेफिनेशन लहेकर पांच रोग समझादिय काम दर गदिए तो stopgg आप दो करने वहें हम conseguうस जी उलते हैं और संक्रमक रोग बुलते हैं और ये रोग होते हैं प्रोटो जोग से होते हैं जीवाणू से होते हैं बाइरस से और कवक से फेरते हैं जबकि ये रोग प्रोटीन विटामिन की कमी से होते हैं हार्मोन और खनीज की क्या है कमी यह जिक्ता से होने वाले रोग कल खत्म करेंगे शेप्टर कॉंभ लोग मैं जामपल थे इसके इहां के आबाउस से होता है इसी प्रकार इसके लाभा फिर हमने देखा था प्रोटो जोग से होने वाली बीमारी तो पहले हमने देखा मलेरिया फाइलेरिया पाइरिया और इसके लाबा इंसोम्रिया इस सारी की सारी बीमारी किस्टे होती है प्रोटो जोग से होने वाली बीमारी है इसके लाबा फिर हमने देखा बिसाडू जनित और वुहान जो है वो सिटी से फैला हुआ है इसके अलावा फिर आगे बढ़ते हैं तो डेंगू हमने पढ़ा डेंगू की एदि हम बात करते हैं दोस्तों तो यह डबल अप्लेट लेट्स की कमी हो जाती है और इसमें मच्छर का नाम क्या है तो यह है एडिस इजिप्ती चि है यह किया जाता है तो यह किया जाता है दोस्तों 28 जुलाई को और उसके बाद से अबने देखा सबसे डेंजर होता है तीसरी स्टेज फिर अमने देखा और मलेदिय समंदित आपको क्या हुंबर्ग दिया था यह करके लाना है आपको इसके अलाबा दोस्तों चिकन पॉक्स होता है और इस वाइरस का नाम है वेरी सेला या फिर जह है वेरी ओला एंटिबोडी एक्रियेट कर लेता है यह अपने प्रती इसके अलाबा एड्स की करते हैं तो वह nous एक होता है वेस्टन word टेश्ट इसके लिए होता है लिए नीपा बाद करें तो कईरल में फैला था है यह छम घादा था यह लिख लेना इसके लाबा सिम थे लज देखा dresses के यह दोजारा न कहिं wysजार allen ऐसा यह इसे चमकी वुखार भी कहा जाता है चैनांइन से फैल गया त है ये गिर नेशनल पार्क में फैल गया था था दोजार इननीज में लच्टा फिबर की बात करें तो इसे नाइजिरिया मुक्तुगा है 2019 में फिर हमने देखा कबक से होने वाली बीमारी तो इसमें देखा अस्थमा लंक्स अफेक्टेट और्गन रहते हैं एस्परजीलस इसका क्या है फंजाई का नाम है एसलिट फूट की बात करें तो लेक्स होता है इसमें अफेक्टेट और्गन और टीनिया पैडिस क्या हो ज जाएगा एकरस इसके बीज इसके लाबा फिर हमने पढ़ा रिंग बॉम इसके नोगा और ट्राइको फाइटन क्या होगा इसके फंजाई का नाम होगा चली कल पढ़ते हैं फिर अभी यहां दूसी क्लास है सभी लोग अपना ख्याल रखिए